अभी हाल ही में साहित्य का नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखक हैं एनी एर्नॉक्स, इनके साहस और निदानिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं, इसलिए दिया गया है। और एनी एर्नॉक्स को आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। ये कौन है? एनी एर्नॉक्स कहाँ की है ये? फ्रांसीसी लेखक हैं ये, और साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 का इन्हें दिया गया है। उससे पहले हम लोग इनके बारे में जानें, नोबेल पुरस्कार के बारे में जान लीजिए। और अल्फ्रेड नोबेल की वजह से आप देखते हैं कि ये नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। अल्फ्रेड नोबेल को नोबेल पुरस्कार का दाता भी कहा जाता है। और आपको मालूम होगा कि डायनामाइट के आविष्कारक भी यही हैं। और इनका जन्म 21 अक्टूबर 1833 में स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था। 10 दिसंबर 1896 में इनकी डेथ हो गई थी। एक आप देखेंगे स्वीडन के इंजीनियर थे, रसायनज्ञ थे, आविष्कारक थे, व्यवसायी थे, परोपकारी व्यक्ति थे। और आप देखेंगे कि नोबेल पुरस्कार 1901 से शुरू हुआ था, लेकिन अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ था। और जैसे कि आप देखिए भौतिकी, रसायन विज्ञान, शरीर विज्ञान या चिकित्सा, साहित्य, अर्थशास्त्र, शांति के क्षेत्रों में मानव जाति के द्वारा जो योगदान दिया जाता है उसी के लिए पुरस्कार दिए जाते हैं। और जो स्वीडन देखते हैं आप लोग, यहाँ शांति के पुरस्कार को छोड़कर सभी पुरस्कार मिलते हैं और शांति का पुरस्कार आपको नॉर्वे में मिलता है। शांति का पुरस्कार कहाँ मिलता है? नॉर्वे में दिया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। साहित्य में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखक एनी एर्नॉक्स को साहस और निदानिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति और व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं, इसके लिए इन्हें दिया गया है। इस नाम को जरूर याद रखिएगा। और आप देखते हैं कि कई बार साहित्य का पुरस्कार पूछ भी लेता है कि इस बार का किसे दिया गया है और किस क्षेत्र में दिया गया है, ये भी पूछ लेता है। और वर्ष 2021 में आप देखेंगे उपन्यासकार थे कौन? अब्दुल रज्जाक गुरनाह को उपनिवेशवाद के प्रभावों और संस्कृति एवं महाद्वीपों के बीच संघर्ष में शरणार्थी के शरणार्थी के भाग्य के बारे में उनके अडिग व करुणामय कार्य के लिए पुरस्कार दिया गया था। कहने का मतलब है कि 2021 में किसे दिया गया था? अब्दुल रज्जाक गुरनाह को। और 2022 की आप देखिए, इससे पहले भौतिकी, रसायन विज्ञान, चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार भी दिए जा चुके हैं। उन पर भी हम लोग एक एक करके बात भी कर चुके हैं। क्या कर चुके हैं उनके बारे में हम लोग देख भी चुके हैं, तो जाकर वहां देख लीजिए।
और एनी एर्नोक्स की बात करें तो इनका जन्म 1940 में हुआ था। उनका पालन पोषण नॉर्मडी फ्रांस के छोटे से शहर यवे यवे टोट में हुआ और एनोक्स ने रो एन और बोर्डो के विश्वविद्यालय में अध्ययन किया और जहां से उन्होंने स्कूली शिक्षक के रूप में योग्यता प्राप्त करने के साथ आधुनिक साहित्य में उच्च डिग्री भी हासिल की है। कैरियर और कार्य की अगर हम लोग बात करें इनकी तो आप देखेंगे कि उनका अनुकरणीय साहित्य जीवन वर्ष 1974 में उनकी पहली पुस्तक क्लीन आउट के प्रकाशन के साथ शुरू हुआ। उनके अन्य प्रमुख कार्यों में a a women's story, happening, a girl girl's story, getting lost शामिल हैं। और उनके विषय अंतरंग संबंध, सामाजिक असमानता, शिक्षा, समय और स्मृति के माध्यम से सामाजिक वर्गों को आगे को आगे बढ़ाने का अनुभव और जीवन के अनुभवों को कैसे लिखना है आदि विषय हैं और जिन्हें वह अपनी पुस्तकों में शामिल करती हैं। उनकी किताबें यह समझाने का प्रयत्न भी करती हैं कि कैसे महिला चेतना में अपमान बोध का निर्माण किया जाता है और कैसे लड़कियां निजी जीवन में अपने अपने प्रति राय बनाती हैं। ये भी आप और पुरस्कार और मान्यता की बात करें तो कुल मिलाकर इनके कार्यों को फ्रेंच भाषा पुरस्कार और मार्गोराइट योर सेनर पुरस्कार भी मिला है। 2014 में इन्हें सर्जी प्रोंटाइज विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टरेट की मानद उपाधि से भी सम्मानित किया गया है और इनकी कृति द ईयर्स को इंटरनेशनल मैन बुकर पुरस्कार के लिए भी चुना गया है। तो एक सामान्य जानकारी इनके बारे में भी रखा करिएगा जिन्हें पुरस्कार दिए जाते हैं। कई बार क्या होता है कि उनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। और नोबेल पुरस्कार के बारे में याद रखा करिएगा एक सामान्य जानकारी, ठीक है। और जो बाकी आपके नोबेल पुरस्कार बचे हुए हैं उन पर भी हम लोग एक एक करके बात कर लेंगे। अगर आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो इस तरह के क्वेश्चंस नॉर्मल पूछ लिए जाते हैं कई बार।